Question number ten देखो क्या दिया है, फर्स्ट टर्म इज 24 बोला है, यानी कि a इक्वल टू 24 और कॉमन डिफरेंस कितना दिया है माइनस फोर, यानी कि d equal to minus four. हमें क्या निकालना है, find the number of terms of the AP to be added to get the sum 72, यानी कि हमें S N equal to 72 दिया गया है, ठीक है। Find the number of terms of the AP to be added to get the sum 72, यानी कि कितना सारा टर्म्स ऐड करने के बाद 72 आता है, ये निकलना हम लोग को, है ना। कितना सारा टर्म्स ऐड करने के बाद 72 मिलता है, वो that number of terms we should take out, है ना, उतना नंबर ऑफ टर्म्स हमें निकलना है। तो इसका फॉर्मूला क्या है, N by two, two A plus N minus one D equal to seventy two. अभी एन तो हमें निकलना है, पता नहीं है, लेकिन ए कितना है 24 plus N minus one, D कितना है माइनस फोर है, ठीक है, इक्वल टू 72। तो यहाँ से क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ से हम लोग 4 कॉमन ले सकते हैं ना, यहाँ से भी 4 और यहाँ से भी 4 कॉमन ले सकते हैं। तो इसको ऐसे रहने दो, फोर सिक्स ज़ा twenty four plus N minus one, four तो ऑलरेडी कॉमन लिया तो कितना बचेगा माइनस वन, है ना। तो नेक्स्ट लाइन में हम लोग कैसे लिख सकते हैं, है ना, ये टू टू ज़ा फोर है ना, ऐसा भी लिख सकते हैं हम लोग। तो क्या मिलेगा एन इंटू टू और यहाँ पे कितना है 12 और n into minus one minus n, minus one into minus one plus one equal to seventy two. आप सीधा इधर काट भी सकते हो, है ना, सब इंटू में है ना, तो ये काट भी सकते हो आप, टू थर्टी सिक्स सेवेंटी टू, ये this into this into this, है ना, सब मल्टीप्लाई में है ना, तो आप सीधा काट सकते हो इसको। तो आपको क्या मिलेगा, n into twelve plus one कितना मिलेगा, thirteen minus n equal to thirty six. तो ये मिलेगा आपको minus n square plus thirteen n, है ना, पहले इसको मल्टीप्लाई कर दिया मैंने और इसको इधर लेके आओगे तो आप माइनस थर्टी सिक्स मिलेगा। अब ये माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, है ना। अब इसको फैक्टराइज करो आप, है ना, थर्टी सिक्स, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो अब इधर 13 को नाइन प्लस फोर लिख सकते हो आप, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में मिलेगा n square minus nine n minus four n plus thirty six equal to zero. यहाँ से एन कॉमन ले लो आप तो एन माइनस नाइन मिलेगा, यहाँ से फोर कॉमन ले लो एन माइनस नाइन मिलेगा, है ना। अब नेक्स्ट लाइन में यहाँ से एन माइनस कॉमन ले लो, एन माइनस नाइन, तो क्या बचेगा एन माइनस फोर, है ना। तो आइदर एन इक्वल टू कितना मिलेगा 9 और n equal to 4। Question number 11 देखो, यहाँ पे क्या बोला है, कितना सारा टर्म्स ऐड करने के बाद 66 मिलता है, ठीक है। तो S N equal to 66, number of terms ढूंढना है, कितना सारा टर्म्स ऐड करने के बाद 66 मिलता है। तो इसका फॉर्मूला क्या है, N by two, two A plus N minus one D, है ना, इक्वल टू 66। तो एन बाई टू फर्स्ट टर्म कितना है? Minus nine plus n minus one, यहाँ पे डी कितना है? Second term minus first term, तो माइनस सिक्स प्लस नाइन यानी कि थ्री है। हम लोग का डी कितना है यहाँ पे? थ्री है, इक्वल टू सिक्सटी सिक्स। तो यहाँ से आप क्या कॉमन ले सकते हो? यहाँ से थ्री कॉमन ले सकते हो आप, है ना, थ्री कॉमन ले सकते हो। तो ये तो यही इससे सेम रहेगा, यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन है ना, थ्री थ्री ज़ा नाइन और माइनस रहेगा यहाँ पे और एन माइनस वन, ये थ्री तो ऑलरेडी ले लिया हम लोग ने, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में क्या मिलेगा हम लोग को, सब इंटू में तो सीधा काट सकते हो आप, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो नेक्स्ट लाइन में क्या लिख सकते हो आप, टू थ्री ज़ा सिक्स यानी कि minus six plus n minus one, और इस टू को आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इधर, ट्वेंटी टू इंटू टू, तो ये हो जाएगा n minus seven equal to forty four, यानी कि n square minus seven n minus forty four equal to zero. इसको आप कैसे लिख सकते हो, सेवन को एलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर ना, यानी कि eleven minus four, n minus forty four equal to, just simple factorization है ना, ये तो आता ही आपको। एन स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा eleven n plus four n minus forty four equal to zero. यहाँ से आप एन कॉमन लो तो एन माइनस एलेवन, यहाँ से फोर कॉमन लो तो एन माइनस एलेवन है ना, यहाँ से एन माइनस एलेवन को कॉमन ले लो आप तो क्या मिलेगा एन प्लस फोर, ठीक है। तो either, either n equal to eleven और n equal to minus four, not possible, not possible since term number cannot be negative, है ना, therefore n equal to 11। अभी Question number 12 देखो, बुक में जो आंसर दिया है उसके हिसाब से ये क्वेश्चन रॉन्ग है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ेगा। ये सेवेंटी टू, सेवेंटी टू नहीं है, ये 27 होना पड़ेगा और ये 405 नहीं 504 होना चाहिए। बुक में जो आंसर दिया है उसके हिसाब से ऐसा होना चाहिए, ठीक है। अभी हम लोग को क्या बोला है, the sum and the product of three consecutive terms of an AP is 27, यानी कि according to question A plus A plus D plus A plus two D, है ना, ये तीन कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स है एपी का, है ना, इनको ऐड करने में कितना मिलता है, 27 मिलता है। तो यहाँ पे ए प्लस ए प्लस से कितना मिलेगा, three A plus three D, है ना, D plus two D three D equal to twenty seven. यहाँ से आप थ्री कॉमन ले लो तो क्या कितना मिलेगा, A plus D equal to twenty seven, three nine ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो ए प्लस डी कितना मिला इक्वल टू नाइन। ऑल्सो, है ना, इन सबको मल्टीप्लाई करने पे A into A plus D into A plus two D करने पे कितना मिलेगा, 504।
अभी ध्यान से देखो, इसको ए लिखो आप, और ए प्लस डी के जगह में क्या लिख सकते हैं हम लोग, नाइन लिख सकते हैं, और ये रहा ए, ये ए है, ठीक है, और ये नाइन है, A plus two D equal to five hundred four. अब ये नंबर सब मल्टीप्लाई में है तो आप सीधा काट सकते हो, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव बचेगा, फाइव फोर फोर फिफ्टी फोर, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, ठीक है। तो नेक्स्ट में इसको आप मल्टीप्लाई करो, ए इंटू ए क्या मिलेगा, ए स्क्वायर प्लस और फिर two A D equal to fifty six, ठीक है। अब नेक्स्ट में हम लोग क्या कर सकते हैं, ए स्क्वायर प्लस टू ए, अब डी के जगह में हम लोग नाइन माइनस ए लिख सकते हैं, है ना। यहाँ से देखो अब डी के जगह में हम लोग नाइन माइनस ए लिख सकते हैं। ऐसा करने पे क्या होगा, सारा जो टर्म्स है वो ए, ए में आ जाएगा, है ना, डी हट जाएगा यहाँ से। तो नेक्स्ट लाइन में क्या होगा, A square plus eighteen A minus two A square equal to fifty six. तो ये हो जाएगा minus A square plus eighteen A minus fifty six equal to zero. अब माइनस से मल्टीप्लाई करो आप तो ऐसा मिलेगा, है ना। अभी फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, फोर फोर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी सिक्स, ठीक है, यानी कि A square minus fourteen A, आप फैक्टराइज कर लेना, मैं सीधा कर रहा हूँ, है ना, minus fourteen A minus four A plus fifty six equal to zero, यहाँ पे कर रहा हूँ मैं। यहाँ से आप ए कॉमन ले लो तो क्या बचेगा, ए माइनस फोर्टीन, और यहाँ से आप माइनस फोर कॉमन ले लो तो A minus fourteen equal to zero. तो ए माइनस फोर्टीन अगर कॉमन लोगे तो क्या मिलेगा, A minus four equal to zero, ठीक है। Therefore a equal to fourteen और a equal to four, hence the sequence of AP is, है ना, क्या होगा, फर्स्ट टर्म अगर फोर्टीन है, है ना, तो डिफरेंस कितना होगा, यहीं से देख लो आप, d equal to nine minus A, तो अगर ए कितना है फोर्टीन है तो डी कितना मिलेगा माइनस फाइव, ठीक है। और अगर ए का वैल्यू कितना है, अगर ए का वैल्यू फोर है तो डी कितना मिलेगा, फाइव मिलेगा, ठीक है। तो इसको ऐसा लिखते हैं ना, थोड़ा सा अरेंज करके लिखते हैं, ऐसा लिखते हैं, if A equal to fourteen, if A equal to fourteen, D equal to कितना मिला माइनस फाइव, और सीक्वेंस क्या होगा, सीक्वेंस क्या मिलेगा हम लोग को, फोर्टीन माइनस फाइव कितना मिलेगा नाइन, नाइन माइनस फाइव कितना मिलेगा four, and if A equal to कितना फोर, डी कितना मिलेगा हम लोग को फाइव, और सीक्वेंस क्या मिलेगा हम लोग को four, four plus five nine, nine plus five fourteen.
Question number thirteen देखो क्या बोला है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, है ना, an AP consist of 21 terms and if the sum of the three middle terms is 129 and the sum of the last three terms is 237, then find the AP, है ना। कितना सारा टर्म्स है, 21 टर्म्स है, यानी कि A1 2 A9, यहाँ भी कितना सारा टर्म्स है, 9 टर्म्स है, ठीक है, और A10 11 और A12, ये थ्री मिडिल टर्म्स है, ठीक है, और A13 to A21, यहाँ पे कितना सारा टर्म्स है, 9 टर्म्स है, ठीक है। तो ऐसा कुछ होगा, है ना। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है, sum of the three middle terms is 129, यानी कि A10 plus A11 plus A12 equal to 129। इसको कैसे लिखते हैं हम लोग, ए प्लस नाइन डी और ये ए प्लस टेन डी और ये A plus eleven D equal to one twenty nine. तो 9 और 11 20 हो गया और 10 30, है ना, ये थर्टी डी, और कितना सारा ए है, थ्री ए वन ट्वेंटी नाइन। यहाँ से आप 3 कॉमन लो तो क्या मिलेगा, A plus ten D equal to one twenty nine. सीधा काट सकते हो आप, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो हम लोग को A plus ten D equal to कितना मिला, forty three. Also sum of last three terms बोला है ना, यानी कि ए ट्वेंटी वन, ए ट्वेंटी और A nineteen equal to two hundred thirty seven. इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, A plus twenty D, A plus nineteen D और A plus eighteen D equal to two hundred thirty seven. अभी देखो आप कितना सारा ए है, थ्री ए प्लस नाइनटीन और एटीन कितना मिलता है, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन और twenty, fifty seven D equal to two hundred thirty seven. यहाँ से आप 3 कॉमन लो तो कितना मिलेगा, A plus nineteen D equal to two hundred thirty seven. तो सीधा काट सकते हो आप, है ना, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, टू कैरी ट्वेंटी सेवन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी कि A plus nineteen D equal to seventy nine. तो इसको इक्वेशन 1 मानो, इसको इक्वेशन 2 मानो, है ना। तो 1 इधर लिखो आप, A plus ten D equal to forty three, है ना। शायद पहले 2 को लिख देते, है ना, 2 को पहले लिख देते, A plus nineteen D equal to two hundred, sorry कितना है, सेवेंटी नाइन है ये, और इक्वेशन 1 कितना है, A plus ten D equal to forty three. तो टू माइनस वन करो आप तो क्या मिलेगा, ये माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस, तो कट जाएगा, तो ये मिलेगा nine D equal to nine minus three six और सेवन माइनस फोर कितना मिलेगा, थ्री, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। तो डी का वैल्यू कितना मिला, 4 मिला, है ना।
अब यहाँ से आप, है ना, यहाँ से या यहाँ से ए का वैल्यू निकालो। Equation one implies A plus ten D equal to forty three, तो A plus ten into four equal to forty three, तो ए का वैल्यू कितना मिला, फोर्टी थ्री माइनस फोर्टी यानी कि three. Therefore the A P is, first term कितना है थ्री, और कितना का डिफरेंस है फोर का, यानी कि three plus four seven, seven plus four eleven, eleven plus four fifteen, ऐसा करके मिलेगा। Question number फोर्टीन को देखो, ये जो सीरीज दिया है इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, the given series can be written as summation of n square minus n minus two square, है ना। यहाँ पे कितना है एटी फाइव और यहाँ पे कितना है एटी फाइव माइनस टू, है ना, eighty five, eighty five minus two और दोनों स्क्वायर है। अभी ध्यान से देखो कितना सारा टर्म्स लेना है हम लोग को, थर्टी टर्म्स, ठीक है। अगर n का वैल्यू एक होगा तो कितना सारा टर्म्स मिलता है हम लोग को, दो। तो यहाँ पे जो गैप होना चाहिए वो कितना गैप होना चाहिए, पंद्रह का गैप होना चाहिए, फिफ्टीन का गैप होना चाहिए, तभी हम लोग को थर्टी टर्म्स मिलेगा। यानी कि n का वैल्यू कहाँ से कहाँ होना चाहिए, n equal to eighty five to पंद्रह का गैप होना चाहिए तभी तो थर्टी टर्म्स मिलेगा हम लोग को, है ना। तो एटी फाइव माइनस फिफ्टीन यानी कि सेवेंटी, सेवेंटी से स्टार्ट नहीं करना चाहिए हम लोग को, सेवेंटी वन से स्टार्ट करना चाहिए, तभी हम लोग को फिफ्टीन का गैप मिलेगा और थर्टी टर्म्स मिलेगा हम लोग को, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, summation n equal to eighty five to seventy one, इसको हम लोग लिख सकते हैं n square minus a square minus two a b यानी कि four n plus four. Next line में होगा summation n equal to eighty five to seventy one, ये प्लस और माइनस कैंसिल हो जाएगा तो हम लोग को मिलेगा four n minus four. Next line में हम लोग कैसे लिख सकते हैं, n equal to eighty five to seventy one, यहाँ से फोर कॉमन ले लो तो एन माइनस वन। तो हमें एन कहाँ से स्टार्ट करना है, एटी फाइव से, तो ये कैसा होगा, four into eighty five minus one plus four into eighty four minus one plus four into eighty three minus one, कहाँ तक जाना चाहिए ये, four into seventy one minus one. तो ये मिलेगा four into eighty four plus four into eighty three plus four into eighty two plus dot dot four into seventy. तो यहाँ से फोर कॉमन ले लो आप, तो क्या मिलेगा, eighty four plus eighty three plus eighty two plus dot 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 कहाँ तक, सेवेंटी तक। तो ये तो फॉर्मूला, फॉर्मूला से निकाल लो आप, है ना। अभी यहाँ पे कितना सारा टर्म्स है ये कैलकुलेट करते हैं, करके देखते हैं। ये लास्ट टर्म है ना, तो a n equal to seventy मान लो आप, तो इसको कैसे लिखते हैं, a plus n minus one d equal to seventy. तो फर्स्ट टर्म कितना है यहाँ पे, एटी फोर है, प्लस एन माइनस वन, और डिफरेंस कितना का है, वन का है, इक्वल टू सेवेंटी। तो ये मिलेगा n minus one equal to seventy minus eighty four, है ना।
तो मैंने कुछ तो गलत किया है। यहाँ पे डिफरेंस कितना है, माइनस वन है, है ना, यहाँ पे मुझे माइनस वन लेना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या मिलेगा, n into minus one minus n और minus into minus one plus one, ऐसा मिलेगा मुझे। तो ये क्या होगा, माइनस, और ये कितना मिलेगा, माइनस फोर्टीन, तो minus n equal to minus fourteen minus one, तो minus n equal to minus fifteen, यानी कि एन का वैल्यू कितना मिलेगा, फिफ्टीन। मतलब यहाँ पे कितना सारा टर्म्स है, फिफ्टीन है। तो सीधा फॉर्मूला अप्लाई कर दो आप, n by two fifteen terms है, तो एन का वैल्यू कितना होगा, फिफ्टीन, एन बाई टू और फिर टू ए, ए मतलब eighty four plus n minus one, n minus one कितना होगा, फिफ्टीन माइनस वन कितना होगा, फोर्टीन होगा ना। ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है तो लिख के दे रहा हूँ मैं, फिफ्टीन माइनस वन और डिफरेंस कितना है, माइनस वन। समझ आ रहा है ना, ये फॉर्मूला से निकाल लिया हम लोग ने, एन बाई टू और फिर two a plus n minus one d, तो कितना मिलेगा फोर, और ये होगा फिफ्टीन बाई टू, और ये कितना होगा two into eighty four, two four ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, और फिर ये कितना मिलेगा fourteen into minus one minus fourteen. तो नेक्स्ट लाइन में क्या मिलेगा फोर इंटू, ये सीधा काट दो आप, है ना, टू टू ज़ा फोर, तो कितना मिलेगा two into fifteen into eight में से फोर गया तो फोर, और सिक्सटीन में से वन गया तो फिफ्टीन, तो कितना मिलेगा thirty into one fifty four. अब देखो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री फाइव ज़ा fifteen, sixteen, one carry, three one ज़ा थ्री एंड फोर और एक जीरो है, तो इतना मिलेगा। Question number फिफ्टीन को देखो क्या बोला है, if m times the n term is equal to n times n term, यानी कि m into nth term मतलब क्या है, a m equal to n times nth term मतलब क्या है, ए एन, है ना, ये दिया गया है गिवन, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें निकालना है a m plus n equal to what, मतलब एम प्लस एन टर्म क्या है ये निकलना है हमें, ठीक है। Given this we have to find this. अभी ध्यान से देखो इसको कैसे लिख सकते हो आप, एम इंटू ए एम, इसको कैसे लिख सकते हो आप, a plus m minus one d, है ना, इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग। सिमिलरली इसको कैसे लिख सकते हो आप, a plus n minus one d. अभी ध्यान से देखो इसको मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा आप, m a plus m into m minus one d equal to n a plus n into n minus one d.
एक काम करते हैं, इसको इधर लेके जाते हैं और इसको उधर भेज देते हैं। तो क्या मिलेगा, m into m minus one d minus n into n minus one d equal to N A minus M A. तो यहाँ से अब डी कॉमन ले लो तो क्या मिलेगा, m into m minus one minus n into n minus one, और यहाँ से ए कॉमन ले लो तो एन माइनस एम। तो नेक्स्ट लाइन में होगा m square minus m minus n square plus n equal to A into n minus M. एक काम करते हैं, है ना, इसको इसको एक साथ लिख देते हैं m square minus n square, और फिर इसको लिख देते हैं माइनस एम प्लस एन, है ना, equal to A into n minus M. अभी नेक्स्ट लाइन में हम लोग क्या लिख सकते हैं, A square minus B square, है ना, तो इसको लिख सकते हैं A plus B into A minus B. और यहाँ से एक काम करते हैं, यहाँ से माइनस कॉमन लेते हैं, ठीक है, तो ये होगा एम माइनस एन। ऐसा क्यों? क्योंकि माइनस इंटू प्लस माइनस मिलेगा और minus into minus plus equal to A N minus M. अभी यहाँ से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, एम माइनस एन कॉमन ले सकते हैं, तो एम माइनस एन को कॉमन ले लो आप, तो अंदर क्या मिलेगा आपको, एम प्लस एन बचेगा और माइनस वन बचेगा, ठीक है, equal to A into N minus M, ठीक है। एक काम कर सकते हैं, यहाँ से हम लोग माइनस कॉमन ले सकते हैं, तो जैसे माइनस कॉमन लेंगे तो ये एम माइनस एन हो जाएगा, minus into plus minus, minus into minus plus. ऐसा क्यों किया? क्योंकि अब ये और ये काट सकते हैं हम लोग। तो हम लोग को क्या मिला, d into m plus n minus one equal to minus A. अभी यहाँ पे देखो हमें क्या निकालना है, a into m plus n, तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, a plus m plus n minus one d. ये तो हम लोग को यहाँ पे मिला है d into m plus n minus one, इसके जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस ए लिख सकते हैं, यानी कि ए प्लस माइनस ए, ये और ये कैंसिल होकर कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। और Question number 16 देखो क्या दिया गया है, बोला है the sum of six consecutive terms of an AP is 345, यानी कि a plus a plus d plus a plus two d, है ना, ऐसा नहीं करके सीधा ऐसा करते हैं S six equal to three hundred forty five. तो ये क्या होगा, n by two two A plus n minus one d equal to three hundred forty five. और साथ में क्या दिया है, T six minus T one equal to fifty five, ठीक है। टी सिक्स को हम लोग टर्म सिक्स को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, A plus five D minus term one को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, A equal to fifty five plus A minus A cancel हो गया, तो five D equal to fifty five, यानी कि फाइव एलेवन जा फिफ्टी फाइव, यानी कि डी का वैल्यू अलेवन।
अभी ध्यान से देखो एन का वैल्यू यहाँ पे कितना है, सिक्स है, ठीक है। टू ए हम लोग को मालूम नहीं है ना, ए हम लोग को मालूम नहीं है। एन कितना है सिक्स माइनस वन और डी कितना है eleven equal to three hundred forty five. Two three ज़ा सिक्स है ना, अब इधर और इधर भी काट सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो हम लोगों को क्या मिला, two A plus five into eleven fifty five equal to one one five. तो हम लोग को मिला two A equal to one one five minus fifty five. तो two A equal to five minus five zero, eleven minus five six, two thirty जा सिक्सटी। तो ए का वैल्यू मिला thirty. Therefore the terms are, first term कितना है थर्टी और कितना का डिफरेंस है एलेवन का, तो नेक्स्ट कितना होगा फोर्टी वन, नेक्स्ट कितना होगा फिफ्टी टू है ना, और नेक्स्ट कितना होगा सिक्सटी थ्री, और नेक्स्ट कितना होगा सेवेंटी फोर, और नेक्स्ट कितना होगा eighty five. Question number seventeen देखो क्या बोला है, the sum of four consecutive terms of an AP is thirty two and the sum of their square is two hundred seventy six, find the terms. तो ऐसा करते हैं इसको, let the four consecutive terms be a minus three D, ठीक है, और नेक्स्ट में ए माइनस डी यानी कि प्लस टू डी कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, और नेक्स्ट में ए प्लस डी, क्योंकि माइनस डी और प्लस टू डी कितना आएगा, प्लस डी आएगा, और नेक्स्ट का A plus D plus two D three D है ना, यानी कि कॉमन डिफरेंस कितना है टू डी का है, ठीक है। ऐसा क्यों ले रहे हैं हम लोग, क्योंकि अगर सिंपली हम लोग ने ए बी सी डी लिया ना तो ये कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा स्पेशल केस है, इसलिए हम लोग टर्म्स को इस फॉर्म में लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला है, the sum of four consecutive terms of an AP is thirty two, यानी कि इन चारों को ऐड करेंगे तो कितना मिलना चाहिए थर्टी टू, यानी कि A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D is equal to thirty two, ठीक है। अभी देखो माइनस थ्री डी और प्लस थ्री डी कैंसिल हो जाएगा, minus D plus D cancel हो जाएगा, तो कितना सारा ए बचेगा four, four A equal to thirty two, four eight ज़ा थर्टी टू, तो ए का वैल्यू कितना मिला एट। ऑल्सो क्या बोला है, इनका स्क्वायर करके ऐड करने से है ना, and the sum of the square is two hundred seventy six, यानी कि A minus three D square plus A minus D square plus A plus D square plus A plus three D square करने में कितना मिलता है टू हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स।
अभी ध्यान से देखो आप, ये a minus b whole square है और ये a plus b whole square है। तो यहाँ पे जो माइनस टू ए बी है और यहाँ पे plus two a b cancel हो जाएगा कि नहीं? तो सिर्फ क्या बचेगा, a square plus three d square, है ना, ये बचेगा। और कितना बार मिलेगा हम लोग को, दो बार मिलेगा ये। सिमिलरली यहाँ पे भी माइनस टू ए डी और plus two a d cancel हो जाएगा, तो सिर्फ क्या बचेगा, a square plus d square मिलेगा। और कितना बार मिलेगा हम लोग को, ये भी दो बार मिलेगा, यहाँ से और यहाँ से, equal to two hundred seventy six. अब यहाँ से टू कॉमन ले लो आप, तो क्या मिलेगा, a square plus nine d square plus a square plus d square equal to two hundred seventy six. यहाँ से हम लोग ने टू कॉमन ले लिया, ठीक है। अभी डायरेक्ट काट सकते हो आप, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन उधर गया तो सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, ऐसा सीधा काट सकते हो आप। अभी देखो a square plus a square कितना मिलेगा, two a square plus nine और one ten d square equal to one hundred thirty eight. फिर से आप टू कॉमन ले सकते हो, है ना, या सबको टू से डिवाइड कर दो, तो टू को टू से डिवाइड करने पे वन मिलेगा, है ना, और टेन को टू से डिवाइड करने पे फाइव मिलेगा, और यहाँ पे टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन उधर गया तो एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन। तो ये मिला हमको, है ना। अभी ए स्क्वायर के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, ए इक्वल टू एट है ना, तो ए स्क्वायर कितना मिलेगा हम लोग को, सिक्सटी फोर, है ना, plus five d square equal to sixty nine. तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, है ना, जगह नहीं है, तो इधर क्या मिलेगा हम लोग को, five d square equal to sixty nine minus sixty four. तो क्या मिलेगा, five d square equal to sixty nine minus sixty four कितना मिलेगा, फाइव, है ना, और फाइव वन सा फाइव, तो डी स्क्वायर इक्वल टू कितना मिला, वन, तो डी इक्वल टू कितना मिलेगा, अंडर रूट, है ना, या सीधा लिख दो आप d equal to plus minus one, ठीक है। तो अभी हमें फाइंड द टर्म्स, टर्म्स निकालना है, तो यहाँ से देखो आप, if d equal to plus one then terms क्या क्या मिलेगा हम लोग को, ए माइनस थ्री डी, यानी कि ए कितना हम लोग का एट है, है ना, और माइनस थ्री इंटू डी का वैल्यू कितना लिया है, प्लस वन, तो ये कितना मिलेगा, फाइव, ठीक है। अभी ए माइनस डी यानी कि एट माइनस वन कितना मिलेगा, सेवन, ए प्लस डी ये वाला एट प्लस वन नाइन मिलेगा, और ए प्लस थ्री डी यानी कि eight plus three into one यानी कि एलेवन। अभी if d equal to minus one then terms क्या मिलेगा हम लोग को, ए माइनस थ्री डी यानी कि eight minus three into minus one, तो ये हो जाएगा एलेवन, ए माइनस डी यानी कि एट माइनस माइनस वन ये हो जाएगा नाइन, ए प्लस डी यानी कि एट प्लस माइनस वन ये हो जाएगा सेवन, और ए प्लस थ्री डी यानी कि eight plus three into minus one यानी कि five. Therefore the terms are five seven nine eleven और एलेवन नाइन सेवन फाइव। अभी Question number 18 को देखो, ये दिया है हमें और हमें ये शो करना है, ठीक है। तो given S N equal to N square P. S N को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, N by two two A plus N minus one D equal to N square P. अब ये एन और ये स्क्वायर काट सकते हैं हम लोग और इस टू को क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख दो आप, तो हमें क्या मिलेगा, two A plus N minus one D equal to two N P. और हमें क्या दिया है, ऑल्सो क्या दिया है हमें, S M equal to M square P. इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, M by two two A plus M minus one D equal to M square P. Similarly ये एम और ये स्क्वायर कट जाएगा और इस टू को क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप इधर लिख दो, तो हमें क्या मिलेगा, two A plus M minus one D equal to two M P. तो इसको इक्वेशन वन मानते हैं और इस इक्वेशन टू मानते हैं, ठीक है। अभी क्या करते हैं, वन माइनस टू करते हैं, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, है ना, माइनस करने पे। तो one implies two A plus N minus one D equal to two N P. और इक्वेशन टू क्या है हम लोग का, two A plus M minus one D equal to two M P. तो वन माइनस टू कर देते, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस माइनस और ये माइनस, तो ये तो कट जाएगा। तो यहाँ से हम लोग डी कॉमन लेते हैं ना, दोनों जगह डी है ना, तो डी कॉमन लो। तो यहाँ पे क्या है, एन माइनस वन और फिर minus M minus one equal to, यहाँ से टू पी कॉमन लेते हैं, तो टू पी कॉमन लिया तो क्या मिलेगा हमें, एन माइनस एम। अभी ये हो जाएगा N minus one minus M plus one, minus into minus plus equal to two P और ब्रैकेट में एन माइनस एम। तो ये minus one plus one cancel हो जाएगा, तो हमें मिलेगा डी ब्रैकेट में N minus M equal to two P bracket में एन माइनस एम। तो दोनों कट जाएगा, तो डी का वैल्यू कितना मिला हमें, टू पी, ठीक है। अभी यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इस बार हम लोग वन प्लस टू करते हैं, ठीक है। वन माइनस टू तो कर दिया, अभी वन प्लस टू करते हैं, तो two A plus N minus one D equal to two N P. और इक्वेशन टू क्या है, two A plus M minus one D equal to two M P. अभी वन प्लस टू करते हैं, सर्दी हुआ है मुझे। वन प्लस टू करने पे कितना मिलता है, two A plus two four A plus, यहाँ से भी डी कॉमन लो आप, तो क्या मिलेगा n minus one plus m minus one. यहाँ से टू पी कॉमन लो आप, तो क्या मिलेगा एन प्लस एम। तो ये क्या हो जाएगा फोर ए प्लस डी और ये हो जाएगा n plus m minus two equal to two P bracket में एन प्लस एम। तो ये हो जाएगा फोर ए प्लस, अभी डी के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू पी लिख सकते हैं, है ना, डी के जगह में टू पी लिख सकते हैं, n plus m minus two equal to two P N plus M. अब इसको राइट हैंड साइड में लेके जाओ आप, four A equal to two P N plus m minus two P N plus m minus two. तो ये हो जाएगा फोर ए, यहाँ से आप टू पी कॉमन लो तो क्या मिलेगा n plus m minus into plus minus minus into plus minus और माइनस इंटू माइनस प्लस, ठीक है। तो ये और एक कट जाएगा, ये और एक कट जाएगा, तो क्या मिलेगा हमें four A equal to two P और ब्रैकेट में है टू, तो four A equal to four P, four four cancel हो जाएगा, तो ए का वैल्यू कितना मिला, पी मिला। हमें क्या निकालना है, एस पी निकालना है। एस पी यहाँ पे नाव लिख दो आप, एस पी इक्वल टू, इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, P by two two A plus P minus one D, ठीक है। हमें पी को तो रखना है, सिर्फ ए को रिप्लेस करना है, ए को और डी को रिप्लेस करना है, क्योंकि आंसर हमें पी में लाना है, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं हम लोग P by two two into A की जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, पी लिख सकते हैं, यहाँ पे मिला ना हम लोग को, ए की जगह में हम लोग पी लिख सकते हैं, प्लस पी माइनस वन, और डी की जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू पी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे टू पी लिख दो आप, तो ये मिलेगा P by two two P plus P into two P क्या मिलेगा, two P square minus two P, तो plus two P minus two P cancel हो जाएगा, तो क्या मिलेगा P by two into two P square बचेगा। तो ये टू टू कैंसिल हो गया, तो क्या मिला पी क्यूब, यानी कि एस पी का वैल्यू मिल गया हमें P cube. Short. Question number 19 देखो क्या बोला है, the measures of the three angles of a triangle in AP, है ना। तो let the angles of the triangle बी क्या मानते, ए मानते, ए प्लस डी और फिर A plus two D. Triangle में तीन ही तो एंगल होते हैं, है ना। ऑल्सो, है ना, या गिवन क्या दिया गया है हमें, measure of the biggest angle is twice the measure of the smallest angle, है ना। Measure of the biggest angle, यहाँ पे ये बिगेस्ट एंगल है, है ना, यानी कि A plus two D equal to twice the measure of the smallest angle, twice the measure of the smallest angle. ये हम लोग का स्मॉलेस्ट एंगल है, ये हमें गिवन है। तो इसको सॉल्व करने में क्या मिलेगा, A plus two D equal to two A, है ना। ये प्लस ए को सीधा उधर लिखोगे तो माइनस ए मिलेगा, है ना, यानी कि two D equal to A. We know इन तीनों को ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा, 180 मिलेगा। A plus A plus D plus A plus two D equal to 180। तो ये कितना मिलेगा, ए प्लस ए और A, three A plus D plus two D three D equal to one eighty, है ना। अब यहाँ से 3 कॉमन लो तो क्या मिलेगा, A plus D equal to one eighty, तो थ्री सिक्स एटीन और जीरो, यानी कि A plus D equal to sixty. अभी ए की जगह में क्या लिख सकते हैं हम लोग, टू डी लिख सकते हैं ना ए की जगह में। तो मैंने ए की जगह में टू डी लिख दिया, plus D equal to sixty, यानी कि three D equal to sixty, three twenty ज़रा सिक्सटी, तो डी का वैल्यू कितना मिला, twenty. Therefore the angles are, ठीक है। सो यहाँ से ए भी निकाल लो आप, ए इक्वल टू कितना है, टू डी ए, यानी कि टू इंटू ट्वेंटी यानी कि फोर्टी, ए का वैल्यू भी मिल गया। Therefore the angles are, first कितना है ए फोर्टी, और फिर डी कितना है ट्वेंटी, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी करके बढ़ेगा, forty, forty plus twenty sixty, sixty plus twenty eighty. Question number twenty देखो क्या बोला है, हमें दो एपी दिया गया है, है ना। मानो ये पहला एपी ए डैश है ना, B dash plus C dash plus dot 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 N terms तक, ठीक है। और दूसरा एपी दिया गया है हमें A plus B plus C plus dot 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 N terms, ठीक है। ये दो एपी का जो रेशियो है कितना दिया गया है, seven N plus one by four N plus twenty seven, ठीक है। तो इसको हम लोग फॉर्मूला के हिसाब से कैसे दिखा सकते हैं, एस डैश एन ऐसा करके दिखा सकते हैं, और नीचे का जो एपी है उसको हम लोग कैसे करके दिखा सकते हैं, एस एन, ठीक है। इसको डैश भी बोलते हैं, है ना, इसको डैश भी बोलते हैं या प्राइम भी बोलते हैं मैथ्स में, ठीक है। तो इसको ऐसा लिख सकते हैं, equal to seven N plus one by four N plus twenty seven. अब इसका फॉर्मूला क्या है, N by two टू ए डैश है ना, क्योंकि मतलब दोनों के बीच में डिफरेंस दिखाना पड़ेगा ना, अगर नी-, ऊपर भी ए लिख दिया नीचे भी ए लिख दिया तो डिफरेंस समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो two A plus N minus one D dash, ठीक है, ये डी क्या है, डिफरेंस है, कॉमन डिफरेंस है, ठीक है। और नीचे को कैसा लिख सकते हैं हम लोग, N by two, two A plus N minus one D. ऊपर का फर्स्ट टर्म और नीचे का फर्स्ट टर्म अलग है, और ऊपर का कॉमन डिफरेंस और नीचे का कॉमन डिफरेंस अलग है, equal to seven N plus one by four N plus twenty seven. ये लिखने का ज़रूरत नहीं है आपको, है ना, ये मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए बताया था, ये लिखने का ज़रूरत नहीं है आपको, आप सीधा यहाँ से शुरू करना है, ठीक है। ऐसा करके लिखना है, गिवन, गिवन ऐसा करके स्टार्ट करना आप। तो ये और ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, two A dash plus N minus one D dash by two A plus N minus one D equal to seven N plus one by four N plus twenty seven. हमें क्या चाहिए एक्चुअली, हमें चाहिए वी नीड, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए, आ, find the ratio of their eleventh term. Eleventh term का जो रेशियो है, यानी कि ए डैश एलेवन और ए एलेवन का हमें रेशियो निकालना है। और एलेवेंथ टर्म को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, A dash plus ten D, है ना, एलेवेंथ टर्म को तो ऐसे लिखते हैं ना, और इसको कैसे लिखेंगे, A plus ten D. Sorry मुझे यहाँ पे प्राइम देना चाहिए था। तो हमें ये चाहिए, ठीक है, ये चाहिए, ये दिया गया है, ये चाहिए। तो यहाँ से क्या कर सकते हो आप, एक काम करते हैं, यहाँ से आप टू कॉमन ले लो, है ना, यहाँ से टू कॉमन लो। टू कॉमन लेने से हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे ए डैश प्लस इसको हम लोग N minus one by two लिख सकते हैं, डी डैश, ठीक है। अब ध्यान से देखो, टू इंटू ए डैश क्या मिलेगा, टू ए डैश प्लस ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो वापस आपको यही मिलेगा। सिमिलरली यहाँ से भी टू कॉमन लो आप, तो क्या मिलेगा, A plus N minus one by two और फिर D equal to seven N plus one by four N plus twenty seven. तो ये टू और ये टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अभी मैं इधर लिख रहा हूँ, ठीक है, जगह नहीं है मेरे पास तो यहाँ पे लिख रहा हूँ। अब ध्यान से देखो, इसको कंपेयर करो आप, ये ए डैश है प्लस यहाँ पे कितना आना चाहिए, टेन डी डैश, मतलब ये हमें कितना निकल के आना चाहिए, ये, ये टेन आना चाहिए, ठीक है, ये टेन आना चाहिए। तो क्या करते हैं, लेट एन इक्वल टू, अगर एन का वैल्यू आप ट्वेंटी वन पुट करोगे ना तो क्या मिलेगा, ट्वेंटी वन माइनस वन कितना मिलेगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी बाई टू क्या मिलेगा, टेन, ठीक है। तो let N equal to twenty one और ऐसा लिख सकते हैं, putting n equal to twenty one we get, क्या मिलेगा हमें, ए डैश प्लस एन की जगह में ट्वेंटी वन पुट करेंगे minus one by two D dash by A plus N की जगह में twenty one minus one by two D equal to seven N. नहीं, यहाँ पे भी तो पुट करना है हमें, एन के जगह में कितना पुट करना है, twenty one plus one by four into twenty one plus twenty seven. तो ये मिलेगा A plus twenty one minus one twenty, twenty by two ten D dash by A plus ये भी हो जाएगा ten D equal to seven one ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस वन, और ये हो जाएगा एट्टी फोर प्लस ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो ये मिला कि नहीं हमें, ये मिल गया हमें, तो सीधा यहीं पे लिख दो आप, ये हो जाएगा वन फोर्टी एट और four plus seven eleven, one carry eight plus two और एलेवन। ठीक है, hence A dash eleven by A eleven equal to one forty eight by triple one. और लास्ट में ऐसा भी लिख सकते हो, therefore the ratio of their eleventh term is one forty eight is to triple one. अभी कभी-कभी ये एलेवेंथ टर्म का रेशियो नहीं मांग के क्या बोलता है, find the ratio of their mth term भी बोलता है। ठीक है, कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन भी आता है। तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, एम चाहिए, एलेवन नहीं एम चाहिए। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, A dash plus M minus one D dash, और ये हो जाएगा एम माइनस वन डी। ठीक है, तो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि हमें हर, हर तरीका से रेडी रहना चाहिए ना। बाई चांस अगर क्वेश्चन में एलेवन टर्म नहीं बोल के एम टर्म बोला तो क्या करोगे आप। ठीक है, तो इसको करते हैं, एम टर्म के लिए भी करते हैं। तो यहाँ से देखो आप, फिर से करते हैं, हमें क्या मिला यहाँ पे, A dash plus N minus one by two D dash by A plus N minus one by two D equal to seven N plus one by four N plus twenty seven. अभी हम, हमें यहाँ पे क्या चाहिए, अभी एम माइनस वन चाहिए, है ना, इसके जगह में क्या चाहिए हमें, एम माइनस वन। तो क्या कर सकते हो, ध्यान से देखो आप, अगर एन के जगह में हमने, है ना, यहाँ पे एन के जगह में अगर two M minus one put कर दिया, एन के जगह में कितना पुट कर दिया, टू एम माइनस वन, ठीक है, ये पुट कर दिया एन के जगह में। फिर यहाँ पे माइनस वन है और नीचे टू है, ठीक है, तो हम लोग को क्या मिलेगा, two m minus two by two, यहाँ से टू कॉमन लो आप तो एम माइनस वन मिलेगा और ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा तो एम माइनस वन मिलेगा आपको। यानी कि हमें एन के जगह में कितना पुट करना है, टू एम माइनस वन, ठीक है। Putting, putting n equal to two m minus one we get, क्या मिलेगा हमें, या इसको साइड में भी लिख सकते हो, है ना, इसको इस लाइन को कंटिन्यू करके, है ना, इसको मैं इधर भी लिख सकता हूँ, putting n equal to two m minus one, तो क्या मिलेगा, ए डैश प्लस एन के जगह में क्या पुट करेगा आप, टू एम माइनस वन और फिर माइनस वन भी है ना, ये एन के जगह में ये पुट कर दिया और नीचे टू भी है और फिर D dash. Similarly A plus N के जगह में क्या पुट करेंगे हम लोग, टू एम माइनस वन, ठीक है, और फिर माइनस वन भी है और नीचे टू है, है ना, और डी है। एन के जगह में कितना पुट करना है हमें, two m minus one plus one, यहाँ पे भी two m minus one plus twenty seven. तो ध्यान से देखो, ये हो जाएगा A dash plus two m minus two by two D dash A plus two m minus two by two D equal to, ये हो जाएगा eight m minus four plus one, eight m minus four plus twenty seven. तो ये हो जाएगा A dash plus two common आ जाएगा तो टू टू कट जाएगा, तो क्या मिलेगा m minus one D dash A plus, यहाँ से भी टू कॉमन आ जाएगा, है ना, और टू और टू कट जाएगा तो क्या मिलेगा m minus one D equal to, ये हो जाएगा eight m minus three by eight m plus twenty three. तो यही चाहिए था हमें, है ना, यही चाहिए था, मिल गया। तो ला-, लास्ट में आप लिख देना therefore the ratio of their mth term is eight m minus three, ठीक है। मैंने शायद यहाँ पे गलती कर दिया है ना, यहाँ पे सेवन एन, सेवन एन है तो यहाँ पे सेवन आना चाहिए, सॉरी, है ना। तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन आएगा यहाँ पे माइनस सेवन, ठीक है। तो ये हो जाएगा fourteen m, fourteen m minus six. तो हम लोग का आंसर क्या होगा, fourteen m minus six is to eight m plus twenty three.
Question number twenty one को देखो, हमें ये प्रूव करना है, ठीक है। तो हम लोग पहले राइट हैंड साइड को लेते हैं, R H S equal to two P plus Q term, ठीक है। तो इसको कैसे लिखते हैं हम लोग, पी प्लस क्यू टर्म को कैसे लिखेंगे, A plus P plus Q minus one D, ठीक है। तो इसको यहीं पे छोड़ते हैं। अभी लेफ्ट हैंड साइड को देखो आप, P term plus P plus two Q term, तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, A plus P minus one D plus, इसको कैसे लिखेंगे, A plus P plus two Q minus one D. तो ए और ए कितना हो जाएगा, टू ए प्लस, यहाँ से आप डी कॉमन लो, ठीक है। तो डी कॉमन लेने पे क्या मिलेगा, P minus one plus P plus two Q minus one, तो ये हो जाएगा टू ए प्लस, अब देखो पी प्लस पी कितना हो जाएगा, two P plus two Q और फिर माइनस टू। तो नेक्स्ट लाइन में क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ से टू कॉमन लो आप, टू कॉमन लेने से क्या मिलेगा, P plus Q minus one, है ना, टू इंटू वन टू, और डी को यहाँ पे लिख दो आप। अब यहाँ से टू को कॉमन लो आप, है ना, तो क्या मिलेगा, A plus P plus Q minus one D. Right hand side में यही तो है, है ना, राइट हैंड साइड में भी ये और लेफ्ट हैंड साइड में भी ये, तो प्रूफ हो गया कि नहीं, L left hand side equal to right hand side proved हो गया। Question ट्वेंटी को देखो, क्या बोल रहा है, एमथ टर्म इज एन, ये दिया गया हमें, जो एमथ टर्म है वो किसके बराबर है, एन के बराबर है, और जो एंथ टर्म है वो किसके बराबर है, एम के बराबर है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, टू फाइंड, क्या निकालना है, P term, A P equal to what, ठीक है, और एम प्लस एंथ टर्म भी हमें निकालना है, यानी कि ये दो दिया गया है और ये दो निकालना है हमें, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, A plus M minus one D equal to N, है ना। टर्म को ऐसे तो लिखते हैं हम लोग, A plus M minus one D एक कम होता है, है ना। सिमिलरली इसको कैसे लिखते हैं, A plus N minus one D equal to M, है ना। टर्म का फॉर्मूला यही तो है। अभी देखो इसको इक्वेशन वन मानो और इसको इक्वेशन टू मानो, ठीक है। अभी वन माइनस टू करने से ये और ये कैंसिल हो जाएगा ना, तो यही करते हैं, A plus M minus one D equal to N, और जो इक्वेशन टू है वो क्या है, A plus N minus one D equal to M. तो वन माइनस टू करो आप, तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा, यहाँ पे भी माइनस आएगा और यहाँ पे भी माइनस, ये और ये कैंसिल हो गया। यहाँ से डी कॉमन लो आप, डी कॉमन लेने से क्या मिलेगा, एम माइनस वन और फिर माइनस एन माइनस वन, ठीक है, और ये एन माइनस एम।
तो नेक्स्ट लाइन में होगा m minus one minus n plus one और यहाँ पे एन माइनस एम तो minus one plus one cancel हो गया तो क्या मिला? डी और ब्रैकेट में एम माइनस एन एक काम करो, यहाँ से आप माइनस कॉमन लो तो ये हो जाएगा m minus n minus into plus minus और माइनस इंटू माइनस प्लस तो ये और एक कट जाएगा, है ना? तो क्या मिलेगा? डी का वैल्यू माइनस वन मिल गया हमें, ठीक है? अभी इधर करते वन माइनस टू किया था, इस बार वन प्लस टू करते हैं। A plus m minus one d equal to n और ये a plus n minus one d equal to m ठीक है? तो इस बार वन प्लस टू करते हैं, है ना? यहाँ पे टू लिखना भूल गया मैं। तो ए प्लस है कितना मिलेगा? टू ए अब यहाँ से डी कॉमन लो आप तो क्या मिलेगा? M minus one plus n minus one ठीक है? Equal to n plus m अब ये हो जाएगा two a plus d m plus n minus two equal to इसको एम प्लस एन लिख देते हैं, है ना? अभी टू ए प्लस है ना? डी की जगह में क्या लिख सकते हैं हम लोग? माइनस वन लिख सकते हैं। M plus n minus two equal to m plus n ठीक है? तो टू ए है ना? ये प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा, ठीक है? एक काम करते इसको पहले लिख लेते हैं। अब ये तो माइनस है, राइट साइड में जाएगा तो क्या होगा? प्लस हो जाएगा, ठीक है? आपको समझ में आएगा ना? ये माइनस है है ना? ये पूरा माइनस है, माइनस इंटू ये करने पे माइनस आएगा ना? अब ये राइट साइड में जाएगा तो क्या आएगा? प्लस आएगा। तो two a equal to m plus m कितना हो जाएगा? Two m, n plus n two n, और फिर ये माइनस टू। तो यहाँ से आप टू कॉमन ले लो तो क्या मिलेगा? M plus n minus two. तो ये और एक कैंसिल हो जाएगा, तो ए का वैल्यू कितना मिला? M plus n minus two. अभी हमें क्या चाहिए? ए पी चाहिए, ठीक है? तो इसको कैसे लिखोगे आप? A plus p minus one d. अभी ए के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? ये लिख सकते हैं m plus n minus two plus p minus one, और डी की जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? माइनस वन। तो ये हो जाएगा m plus n minus two. अब ध्यान से देखो, माइनस वन इंटू पी क्या मिलेगा? माइनस पी और minus into minus plus one, यानी कि m plus n minus p minus one है ना, minus two plus one minus one. तो ए पी तो मिल गया हमें, ठीक है। यहाँ पे मुझे नाव लिखना चाहिए था ऑल्सो, है ना। हमें क्या निकलना है? ए एम प्लस एन, ये होगा a plus m plus n minus one d. अभी एक काम करते हैं, इसको ऐसे छोड़ देते हैं ना, ए को ऐसे रहने दो इस बार आप, ठीक है। और नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गया है ना, कुछ गड़बड़ हो गया है। यहाँ से अगर टू कॉमन लेंगे तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, माइनस वन आना चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस वन, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, यहाँ पे भी आ जाएगा minus one, minus one plus one cancel हो गया, तो हमें मिलेगा m plus n minus p, ठीक है। तो m plus n minus one के जगह में क्या लिख सकते हैं हम लोग, ए लिख सकते हैं, और डी के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, माइनस वन। तो ये हो जाएगा a plus into minus minus a, तो ये हो जाएगा जीरो, ठीक है। मिल गया ना हमें, ये भी मिल गया और ये भी मिल गया। Question number ट्वेंटी थ्री देखो, हमें क्या दिया गया है, पीथ टर्म दिया गया है और क्यूथ टर्म दिया गया है ना। गिवन पी टर्म कितना है, अल्फा, और जो क्यूथ टर्म है वो कितना है, बीटा है, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना है, टू फाइंड, सॉरी फाइंड नहीं करना, हमें प्रूफ करना है ना। To proof summation of P plus Q terms, है ना, पी प्लस क्यू टर्म्स का सम हमें कितना मिलना चाहिए, half P plus Q alpha plus beta plus alpha minus beta by P minus Q, ठीक है। हमें ये प्रूफ करना है, हमें ये दिया गया है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, A plus P minus one D equal to alpha, ठीक है। सिमिलरली इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, A plus Q minus one D equal to beta. इसको आप इक्वेशन वन मानो और इसको इक्वेशन टू मानो। नाउ वन प्लस टू करते हैं, ठीक है। One implies A plus P minus one D equal to alpha, और जो इक्वेशन टू है वो कितना है, A plus Q minus one D equal to beta. तो अभी सॉरी पहले वन माइनस टू कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस, ये भी माइनस और ये भी माइनस हो जाएगा, तो ये कट जाएगा। अब यहाँ से आप डी कॉमन लो तो क्या मिलेगा, P minus one minus into plus minus minus into minus plus equal to alpha minus beta. तो ये हो जाएगा P minus Q minus one plus one cancel हो गया equal to alpha minus beta. तो ये हो जाएगा alpha minus beta by P minus Q. D तो मिल गया हमें, है ना। अभी सिमिलरली इधर ही करता हूँ मैं, है ना। सिमिलरली इस बार वन प्लस टू करते हैं, one implies A plus P minus one D equal to alpha और two implies A plus Q minus one D equal to beta. अभी वन प्लस टू करते हैं तो कितना मिलेगा, टू ए प्लस डी को कॉमन लो आप, तो क्या मिलेगा, P minus one plus Q minus one और ये होगा अल्फा प्लस बीटा। तो क्या मिलेगा, टू ए प्लस डी और फिर P plus Q minus two equal to alpha plus beta. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, two A equal to alpha plus beta, ठीक है। ये वाला राइट साइड में जाएगा तो क्या आएगा, माइनस आएगा, minus D P plus Q minus two. तो हमें डी का वैल्यू मिल गया है ना, और हमें टू ए का वैल्यू मिल गया। तो अभी आसानी से इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। Now S summation of P plus Q terms equal to, इसको कैसे लिखते हैं फॉर्मूला के हिसाब से, P plus Q by two है ना, और फिर two A plus P plus Q minus one D. अभी आराम से अब टू ए को रिप्लेस कर दो, P plus Q by two, two A के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, alpha plus beta minus D और फिर P plus Q minus two, और फिर इधर क्या है, plus P plus Q minus one D. इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, P plus Q by two alpha plus beta, एक काम करते हैं और डी को कॉमन लेते हैं, है ना, डी को कॉमन लो आप, प्लस डी को कॉमन लो, पहले यहाँ से कॉमन लेते हैं, ठीक है। तो क्या बचेगा, P plus Q minus one, ठीक है, और यहाँ पे क्या बचेगा, minus P plus Q minus two. समझ में आ रहा है ना आपको, डी को कॉमन लिया, ठीक है, तो डी को कॉमन लेने से यहाँ पे क्या बचेगा, P plus Q minus one बचेगा, और फिर यहाँ पे क्या बचेगा, minus P plus Q minus two बचेगा। तो नेक्स्ट लाइन में क्या होगा, P plus Q by two और ये हो जाएगा alpha plus beta plus D, और ये हो जाएगा P plus Q minus one, ये माइनस पी माइनस क्यू और प्लस टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा alpha plus beta plus D, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, प्लस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, टू में से वन गया तो क्या बचेगा, वन बचेगा, यानी कि P plus Q by two alpha plus beta, ठीक है, और डी की जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, alpha minus beta by P minus Q, ठीक है, यही तो है, यही तो प्रूव करना था हमें, हाफ पी प्लस क्यू है ना, और फिर alpha plus beta plus alpha minus beta by P minus Q, तो प्रूफ्ड हो गया।
Question number twenty four को देखो, हमें क्या दिया गया है? फ़र्स्ट टर्म दिया है, सेकेंड टर्म दिया है और एन टर्म दिया है। कितना कितना है? फ़र्स्ट टर्म दिया गया है ए और सेकेंड टर्म दिया गया है हमें बी और जो एंथ टर्म दिया गया है वो कितना है? एल है, ठीक है। अभी यहाँ से देखो आप डिफरेंस कितना आएगा, हियर जो कॉमन डिफरेंस है वो कितना आएगा? बी माइनस ए है ना, second term minus first term, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो ये जो एन टर्म है उसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग? A plus n minus one d equal to L. अभी इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग? N minus one d L minus a, ए को उधर लेके गए हम लोग, है ना। अभी एन माइनस वन एक काम करते हैं, ये जो डी है इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ पे लिख देते हैं, है ना। तो नेक्स्ट में क्या आएगा? N minus one equal to L minus a, d के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? बी माइनस ए। तो n equal to L minus a by b minus a, ये माइनस वन उधर जाएगा तो प्लस वन आएगा, है ना। तो n equal to L minus a, नीचे बी माइनस ए, अभी b minus a into one क्या मिलेगा इधर? बी माइनस ए मिलेगा ना, है ना। Common denominator b minus a अगर हम लोग ने डिनोमिनेटर लिया है तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना। तो ध्यान से देखो क्या मिलेगा, L minus two a plus b और नीचे क्या है? बी माइनस ए। लेकिन यहाँ पे क्या है? एन इक्वल टू नीचे क्या है? ए माइनस बी है, है ना, लेकिन यहाँ तो बी माइनस ए, तो एक काम करते इधर का माइनस कॉमन लेते हैं, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी और यहाँ से भी माइनस कॉमन लो आप, तो जो माइनस माइनस किसमें चेंज हो जाएगा? प्लस में चेंज हो जाएगा, है ना, और ये प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा और ये प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा, तो ये और ये कट जाएगा, ठीक है। तो एन का वैल्यू हमें क्या मिला? Two a minus b minus L by a minus b. ये तो शो कर दिया। अभी हमें क्या शो करना है? ये शो करना है। Now S n equal to, इसका फॉर्मूला क्या है? N by two, two a plus n minus one d. अभी एन के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? इसको लिख सकते हैं two a minus b minus L by a minus b और नीचे टू बी है तो टू लिख दो यहाँ पे आप, और two a plus n minus one d. यहाँ से देखो आप एन माइनस वन डी की जगह में आप क्या लिख सकते हो? एल माइनस ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या होगा ये two a minus b minus L नीचे two into a minus b और ब्रैकेट के अंदर टू ए माइनस ए कितना होगा? ए प्लस एल, ठीक है। ये तो शो करना था हमें S n equal to two a minus b minus L into a plus L और नीचे क्या है two into a minus b, है ना, शॉर्ट।
Question number twenty five को देखो, हमें ये दिया गया है और हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो given qth term equal to twice of the pth term, है ना। अभी क्यू टर्म को हम लोग कैसे लिखते हैं, a plus q minus one d, है ना। और पी टर्म को हम लोग कैसे लिखते हैं, a plus p minus one d. तो इसको कैसे लिखेंगे हम लोग, a plus q minus one d equal to two a plus two into p minus one d. अब एक काम करते हैं, इसको राइट साइड में भेज देते हैं और इसको लेफ्ट साइड में। तो क्या होगा, q minus one d minus two into p minus one d equal to two a minus a. तो यहाँ से आप डी कॉमन लो तो क्या मिलेगा, क्यू माइनस वन बचेगा और यहाँ पे minus two into p minus one बचेगा इक्वल टू ए। तो ये क्या होगा, q minus one minus two p plus two equal to a. तो ये हो जाएगा minus two p plus q और फिर प्लस वन, है ना, टू माइनस वन वन मिलेगा इक्वल टू ए। अभी इसको करते हैं ना, also given rth term equal to twice of the q term. R term को हम लोग कैसे लिखते हैं, a plus r minus one d equal to, और क्यू टर्म को हम लोग कैसे लिखते हैं, a plus q minus one d. तो नेक्स्ट लाइन में हम लोग क्या लिखेंगे, a plus r minus one d equal to two a plus two into q minus one d. Similarly है ना, इसको उधर भेज दो, इसको इधर लेके आओ, तो क्या होगा, r minus one d minus two into q minus one d equal to two a minus a. अब यहाँ से डी कॉमन लो आप, तो क्या मिलेगा, r minus one minus two into q minus one equal to a. तो ये हो जाएगा r minus one minus two q plus two equal to a. तो हम लोग इसको अरेंज करके लिख सकते हैं, minus two q plus r plus one, two minus one one equal to a. अभी इधर राइट साइड में क्या है, जीरो है, है ना, तो इसको इक्वेशन वन मानो और इसको इक्वेशन टू मानो, है ना, और इक्वेशन वन माइनस टू कर दो आप। नाउ इक्वेशन वन क्या है, डी और ब्रैकेट के अंदर क्या है, minus two p plus q plus one equal to a. और इक्वेशन टू क्या है, डी और ब्रैकेट के अंदर क्या है? Minus two Q plus R plus one equal to A. अभी वन माइनस टू कर दो आप, वन माइनस टू, ये हो जाएगा माइनस और ये हो जाएगा माइनस, ठीक है। तो राइट साइड में तो जीरो आएगा, है ना, प्लस माइनस कैंसिल हो गया। अभी आप डी कॉमन लो, डी कॉमन लेने पे क्या आएगा? Minus two P plus Q plus one, ठीक है, और फिर माइनस, ये वाला माइनस, और ब्रैकेट के अंदर क्या है? Minus two Q plus R plus one equal to zero. तो नेक्स्ट लाइन में क्या आएगा? Minus two P plus Q plus one, minus into minus plus, फिर माइनस और फिर माइनस, ठीक है। अभी डी तो इधर आएगा तो जीरो हो जाएगा ना, डी इधर आएगा कि नहीं, इधर आएगा तो जीरो हो जाएगा ना, ठीक है। तो हम लोग को क्या मिलेगा? Minus two P plus Q plus two Q कितना होगा? थ्री क्यू, और फिर माइनस आर, ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, और जीरो बाय डी है ना, तो कितना मिलेगा? जीरो ही मिलेगा। और हम लोग का इधर क्या है? प्लस टू पी है, लेकिन इधर माइनस टू पी है, तो एक काम करते हैं माइनस से मल्टीप्लाई कर देते सबको, तो ये हो जाएगा माइनस का प्लस, प्लस का माइनस और माइनस का प्लस इक्वल टू जीरो, और यही तो था, है ना, प्रूफ्ड। Question number twenty six को देखो, हमें ये दिया गया है, हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो गिवन ये दिया गया हमें, ये अलग अलग ए पी है, ठीक है। इसका जो फर्स्ट टर्म है ए हो और डिफरेंस जो है डी है, और इसका जो फर्स्ट टर्म है ए डैश है और जो डिफरेंस है वो डी डैश है। आपको लिखने का जरूरत नहीं, जस्ट समझाने के लिए लिख दिया हमें, है ना। अब इसको कैसे लिख सकते हैं? M by two, two A plus M minus one D, और इसको कैसे लिख सकते हैं? M by two, two A dash plus M minus one D dash, ठीक है। ये और ये कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा? Two A plus M minus one D equal to two A dash plus M minus one D dash, ठीक है। यहाँ पे ए माइनस ए डैश है ना, तो इसको इधर भेज देते हैं, ठीक है। तो two A minus two A dash equal to, और उसको इधर भेज देते हैं, तो क्या होगा? M minus one D dash minus M minus one D. तो यहाँ से टू कॉमन लो तो क्या मिलेगा? ए माइनस ए डैश, और यहाँ से एम माइनस वन कॉमन ले लो तो क्या मिलेगा? डी डैश माइनस डी। अभी कैसे लिख सकते हैं हम लोग? ए माइनस ए डैश, इसको आप नीचे लिख दो यहाँ पे, है ना, डी डैश माइनस डी, और राइट साइड में सिर्फ क्या बचेगा? एम माइनस वन। अभी क्या करते हैं? Two into A minus A dash by D dash minus D, ये माइनस वन को आप इधर भेज दे तो प्लस वन हो जाएगा इक्वल टू एम। यही तो प्रूफ करना था, प्रूफ्ड हो गया।
ट्वेंटी सेवन नंबर को देखो, क्या बोला है? तीन ए पी है जिनका जो फ़र्स्ट टर्म है वो सेम है, लेकिन जो कॉमन डिफरेंस है वो कितना है? टू फोर और सिक्स है, और हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है? तो एस वन को हम लोग कैसे लिख सकते हैं? S one equal to n by two two a plus n minus one, जो कॉमन डिफरेंस कितना है? टू ए, ठीक है? और एस टू को हम लोग कैसे लिख सकते हैं? N by two two a plus n minus one, सबके केस में ए सेम है, ठीक है, लेकिन डी अलग अलग है। डी यहाँ पे कितना है? फोर है। सिमिलर जो एस थ्री है उसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग? N by two two a plus n minus one, d कितना है? सिक्स है, ठीक है। अभी हमें क्या शो करना है? ये शो करना है, ठीक है। Now S one plus S three equal to, इसको लिखो आप पहले एन बाई टू और फिर two a plus n minus one two plus, इसको लिखो n by two two a plus n minus one six. अब यहाँ से n by two n by two common ले सकते हो आप, है ना, तो अंदर क्या बचेगा? Two a plus n minus one two और plus two a plus n minus one six. तो ये क्या हो जाएगा? N by two, two a plus two a कितना हो जाएगा? फोर ए प्लस, अब यहाँ से एन माइनस वन कॉमन लो आप, तो अगर एन माइनस वन कॉमन लोगे तो क्या बचेगा? टू बचेगा और इधर क्या बचेगा? सिक्स बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा n by two four a plus six plus two कितना होगा? Eight into n minus one. आप एक काम करते हैं, यहाँ से टू कॉमन लेते हैं, ठीक है, यहाँ से टू कॉमन लेते हैं तो क्या मिलेगा? Two a plus n minus one four, और इस टू को हम लोग आगे लिख देते हैं, है ना, काटने का ज़रूरत नहीं क्योंकि हमें शो करना है, तो इस टू को सबसे आगे लिख देते हैं और n by two two a plus n minus one four. ये क्या था? S one plus S three, और यही थे, सॉरी, और यही तो है एस टू, ध्यान से देखो आप, यही तो है एस टू, ठीक है। तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं? S one plus S three equal to two, ये तो एस टू है ना, टू एस टू, प्रूफ हो गया। Question number ट्वेंटी एट का फर्स्ट क्वेश्चन देखो, क्या बोला है? Find the sum of the natural numbers lying between two fifty and thousand. Between two fifty and thousand बोला है ना, तो हम टू फिफ्टी और थाउजेंड को कंसिडर नहीं कर सकते क्योंकि बिटवीन बोला है, तो इन दोनों को नंबर कंसिडर, इन दो नंबर को कंसिडर नहीं कर सकते। तो हम लोग को कहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा? 251 से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो देखो आप, ये थ्री से डिविजिबल है कि नहीं? Two plus five seven, seven plus one eight, ये थ्री से डिविजिबल नहीं है। टू फिफ्टी टू को देखो आप, two plus two four, four plus five nine, ये थ्री से डिविजिबल है। तो हम लोग का नंबर कहाँ से स्टार्ट होगा? टू फिफ्टी टू से स्टार्ट होगा, है ना। और नेक्स्ट नंबर कितना आना चाहिए? टू हंड्रेड फिफ्टी फाइव, है ना, क्योंकि प्लस थ्री।
तो ये भी थ्री से डिविजिबल हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर कितना आना चाहिए? टू फिफ्टी एट है ना, प्लस थ्री, तो ऐसा करके जाएगा two fifty five plus two fifty eight, ठीक है, प्लस कर करके कहाँ तक आएगा? ट्रिपल नाइन तक आएगा, क्योंकि ये भी थ्री से डिविजिबल है, ठीक है। अभी ध्यान से देखो इसको कैसे करते हैं। अभी हम लोग को निकलना है यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, ठीक है। हम लोग का जो लास्ट टर्म है वो कितना है? A N equal to triple nine. तो इसका फॉर्मूला क्या है? A plus N minus one D equal to triple nine. अभी हम लोग का फर्स्ट टर्म कितना है? Two hundred fifty two plus N minus one और डी कितना है हम लोग का? थ्री है, इक्वल टू ट्रिपल नाइन। तो ये हो जाएगा N minus one three triple nine minus two hundred fifty two. तो नाइन माइनस टू कितना आएगा? सेवन, नाइन माइनस फाइव कितना आएगा? फोर, और नाइन माइनस टू कितना आएगा? सेवन। तो N minus one three equal to seven four seven. अभी काटो आप, थ्री टू जा सिक्स है ना, वन उधर जाएगा तो फोर्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और फिर थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। तो N minus one equal to two forty nine, तो एन का वैल्यू कितना आया? टू फिफ्टी। मतलब यहाँ पे कितना सारा टर्म्स है? टू फिफ्टी टर्म्स है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या होगा? N by two, two A plus N minus one D, और एन कितना सारा है हम लोग को मिल गया टू फिफ्टी है ना, टू फिफ्टी टर्म्स है यहाँ पे। और फर्स्ट टर्म कितना है यहाँ पे? Two hundred fifty two plus number of terms कितना है? टू फिफ्टी और डिफरेंस कितना है? थ्री। तो ये हो जाएगा है ना, इसको काटने में कितना मिलेगा? वन ट्वेंटी फाइव मिलेगा। तो वन ट्वेंटी फाइव लिखो आप, और ये हो जाएगा two into two five two plus two forty nine into three. तो ये कितना हो जाएगा? वन ट्वेंटी फाइव, और ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी, टू टू ज़ा four and five, plus three nine ज़ा twenty seven, two carry, three four ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन, वन कैरी, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड सेवन। तो वन ट्वेंटी फाइव इंटू, अब इसको ऐड करो आप, four plus seven eleven, one carry, seven plus one eight है ना, सॉरी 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 है ना, four plus seven eleven, one carry, ये फोर और वन फाइव, और फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व। तो इसको मल्टीप्लाई करो आप, है ना, यहाँ पे कर रहा हूँ मैं वन टू फाइव वन को आप वन ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करो तो कितना मिलेगा? फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी सिक्सटी टू हो जाएगा, और टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी, और ये ट्वेंटी फाइव, और ये वन फाइव टू वन, तो कितना मिलेगा? फाइव सेवन थ्री, और ये मिलेगा सिक्सटीन, वन कैरी फाइव और फिर वन, यानी कितना मिलेगा? One five six three seven five, इतना मिलेगा। अभी हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है। यहाँ पे कहाँ से कहाँ बोला है? बिटवीन वन टू हंड्रेड, यानी कि वन टू हंड्रेड, ठीक है। वन को कंसिडर नहीं कर सकते और हंड्रेड को भी कंसिडर नहीं कर सकते, क्योंकि बिटवीन वन टू हंड्रेड बोला है ना, तो इनके बीच में वन और हंड्रेड को कंसिडर नहीं कर सकते। अब क्या बोला है? Which are divisible by two और फाइव, या तो टू से डिविजिबल होगा या तो फाइव से। तो इसको कैसे कर सकते हैं हम लोग?
टू फोर सिक्स एट, ये तो टू से डिविजिबल होगा, है ना, कहाँ तक, नाइन्टी एट, नाइन्टी एट तक, क्योंकि नाइन्टी नाइन तो टू से डिविजिबल नहीं होगा और हंड्रेड को कंसिडर नहीं कर सकते। तो ये सारा नंबर टू से डिविजिबल होगा। और फाइव से डिविजिबल होने वाला नंबर कौन सा कौन सा है, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, कहाँ तक जाएगा ये, नाइन्टी फाइव तक जाएगा, क्योंकि हंड्रेड को कंसिडर नहीं कर सकते। लेकिन एक सोचने वाला बात है, ये जो टेन है, टेन तो यहाँ पे भी होगा, है ना, और जो ट्वेंटी है ये तो यहाँ पे भी होगा, तो आप टेन ट्वेंटी थर्टी को कंसिडर नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो हम लोग का कैसा होगा, आ, the required series will be, है ना, कैसा होगा, two plus four plus six plus dot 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 कहाँ तक जाएगा, नाइन्टी एट तक, है ना, प्लस फाइव फिर फिफ्टीन और फिर ट्वेंटी फाइव कहाँ तक जाएगा, नाइन्टी फाइव तक जाएगा, ठीक है। अभी सीरीज नहीं लेके हम लोग सम लिख देते हैं ना, therefore the required sum will be, क्योंकि हमें सम ही तो निकलना है। अभी ध्यान से देखो इसको कैसे कर सकते हो आप, n by two, two a plus n minus one d, यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्म्स निकालना है हमें, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स तो कैसे निकालोगे आप, ए एन लास्ट टर्म कितना है आपका नाइन्टी एट, तो इसको लिखेंगे a plus n minus one d equal to ninety eight. First term कितना है टू है प्लस एन माइनस वन और डी भी कितना है टू है, ठीक है। यहाँ से क्या करते हैं, n minus one two, ninety eight minus two कितना होगा नाइन्टी सिक्स, और टू से काटो यहाँ पे कितना आएगा फोर्टी एट, तो एन का वैल्यू कितना आ गया फोर्टी नाइन, ठीक है, एन का वैल्यू आ गया फोर्टी नाइन और फर्स्ट टर्म कितना है टू है plus forty nine minus one और डी कितना है टू है, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन बाई टू और टू को कॉमन ले लो आप यहाँ से, है ना, तो सिर्फ क्या बचेगा टू, और ये टू तो ऑलरेडी कॉमन लिया था तो यहाँ पे बचेगा फोर्टी एट, तो ये टू और टू कैंसिल हो गया तो कितना मिलेगा फोर्टी नाइन इंटू फिफ्टी, और इसको भी करना है, है ना, n by two into two a plus n minus one d, ठीक है। तो यहाँ पे कितना सारा एन है five fifteen twenty five thirty five, है ना, और फिर forty five fifty five sixty five seventy five eighty five और नाइन्टी फाइव, यानी कि टेन है, है ना। यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स कितना है टेन है, टू इंटू फर्स्ट टर्म कितना है फाइव, एन यहाँ पे टेन है माइनस वन और डिफरेंस कितना है फाइव है, तो ये कितना मिलेगा, ये तो फाइव से चला जाएगा, है ना, या सीधा ऐसा भी कर सकते हो आप, ये कितना है टेन बाई टू है, है ना, काट ही दो, है ना, टू फाइव ज़ा टेन, तो फाइव और यहाँ से फाइव कॉमन ले लो तो फाइव बाहर आएगा तो अंदर क्या रहेगा, two plus ten minus one कितना होगा, नाइन। तो ये कितना होगा, ट्वेंटी फाइव, फाइव हज़ार twenty five into nine plus two eleven, ठीक है। अभी फाइव प्लस नाइन कितना है, forty five, four carry, five four ज़ा ट्वेंटी एंड फोर ट्वेंटी फोर, और ये ट्वेंटी फाइव इंटू एलेवन कितना आएगा, करो आप ट्वेंटी फाइव इंटू एलेवन, तो ये होगा ट्वेंटी फाइव और ये ट्वेंटी फाइव, तो टू सेवन फाइव, तो यहाँ पे आएगा टू सेवन फाइव। तो एड करो, zero plus five five, five plus seven twelve, one carry, four plus two six and one seven, और यहाँ पे आएगा टू। मैंने यहाँ स्लाइटली मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे जो डी है वो फाइव नहीं है, डिफरेंस कितना है, टेन है ना, फाइव प्लस टेन फिफ्टीन, तो यहाँ पे कितना आना चाहिए, टेन आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से जब आप फाइव कॉमन, यहाँ से आप फाइव नहीं टेन कॉमन ले सकते हो, है ना, यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हो आप, टेन, तो यहाँ पे क्या बचेगा, वन बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा, नाइन बचेगा। तो आपको कितना मिलेगा, five into ten into ten, यानी कि कितना हो जाएगा ये, फाइव हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। और इसको आप ऐड करोगे तो कितना मिलेगा आपको, जीरो प्लस जीरो जीरो आ जाएगा, फाइव प्लस जीरो फाइव आ जाएगा, और फोर प्लस फाइव कितना आएगा, नाइन, और यहाँ पे two, two nine five zero. Question number twenty nine के देखो क्या बोला, if the sum of first n even natural number is S one, यानी कि S one equal to two plus four plus six plus dot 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 up to n terms, ठीक है। तो इसको कैसे लिख सकते हैं, S one equal to N by two, two A plus N minus one D, N by two, और यहाँ पर फर्स्ट टर्म कितना है, टू है, प्लस एन माइनस वन, और डिफरेंस भी कितना है, टू है ना, four minus two two, difference two है। तो यहाँ से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, टू कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा, two plus N minus one, तो ये टू और ये टू कैंसिल हो गया, तो क्या मिलेगा एन, और ब्रैकेट के अंदर N plus one, two minus one, one मिलेगा, ठीक है। अभी एस टू को देखो आप, एस टू क्या है, the sum of first n odd natural number is S two, यानी कि एस टू क्या होगा, one plus three plus five plus dot dot up to n terms, ठीक है। तो S two equal to N by two, two A plus N minus one D, तो ये होगा एन बाई टू, यहाँ पे फर्स्ट टर्म कितना है, वन है, प्लस एन माइनस वन, और डिफरेंस कितना है, टू का है, ठीक है। तो अभी टू कॉमन ले लो, है ना, टू कॉमन लिया तो क्या बचेगा, one plus N minus one, ये plus one minus one cancel हो गया और ये टू और टू कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा, एन इंटू एन, एन बचेगा ना, यहाँ पे सिर्फ एन बचेगा। तो एस टू इक्वल टू कितना मिला, एन स्क्वायर, ठीक है।
अभी एक काम करते हैं, यहाँ पे एन है ना, तो हम लोग दोनों साइड, और यहाँ पे एन एस वन है तो एन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, एन एस वन इंटू और n into n n plus one, मतलब दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड एन से मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये क्या होगा, एन एस वन और ये एन इंटू एन क्या होगा, एन स्क्वायर और ब्रैकेट के अंदर एन प्लस वन, तो ये हो जाएगा एन एस वन और एन स्क्वायर के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं, एस टू लिख सकते हैं और ब्रैकेट के अंदर एन प्लस वन, है ना, इसको ऐसा लिख सकते हैं, सेम ही है ना, तो ये प्रूव्ड हो गया। Question number थर्टी देखो, इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद क्या समझ में आता है कि एक आदमी फोर थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़ बोरो करता है, ठीक है, और वो इंस्टॉलमेंट के हिसाब से वो क्या करेगा, उसको चुकाएगा, है ना। और फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कितना देता है वो, टू हंड्रेड रुपीज़, फिर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करके वो क्या करता है, इंक्रीज़ करता है, है ना। ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, ये सेकेंड इंस्टॉलमेंट, ठीक है, और फिर ये थर्ड इंस्टॉलमेंट, है ना। ऐसा कर करके कितना देना है उसको, फोर थाउजेंड फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। तो अभी इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग, N by two two A plus N minus one D equal to four zero five zero. हमें यहाँ पे एन निकालना है, ठीक है। तो ये एन बाई टू, यहाँ पे फर्स्ट टर्म कितना है, टू हंड्रेड है, प्लस एन माइनस वन, और डी कितना है, ट्वेंटी फाइव, क्योंकि ट्वेंटी फाइव करके वो इंक्रीज कर रहा है, ठीक है, equal to four zero five zero. अभी एन बाई टू इंटू, यहाँ से आप ट्वेंटी फाइव कॉमन ले सकते हो, ठीक है। ट्वेंटी फाइव कॉमन लेने से क्या मिलेगा, two into twenty five into eight, two hundred मिलता है ना, twenty five into eight two hundred मिलेगा, plus N minus one, four zero five zero. अभी आ, क्या करते हैं, ये एन बाई टू, या तो एक काम करो, सीधा आप इधर डायरेक्ट काट सकते हो आप, है ना, काट दो आप, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव और जीरो, फिर से फाइव से काट दो आप, फाइव वन ज़ा फाइव तो थ्री बचेगा, three and one thirty one, five six ज़ा थर्टी, फाइव टू ज़ा टेन, ठीक है। तो इतना मिलता है एन बाई टू और ये टू एट ज़ा sixteen plus N minus one, ठीक है, और वन सिक्सटी टू। एक काम करो, इस टू को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो आप, ठीक है। तो क्या मिलेगा, एन और ब्रैकेट के अंदर है sixteen minus one fifteen plus N equal to, ये कितना होगा, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्सटीन ज़ा thirty two, three hundred twenty four. तो मैं इधर सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मिलेगा फिफ्टीन एन, है ना, fifteen N plus एन स्क्वायर और ये थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। तो इसको अरेंज करके लिख दो आप n square minus sorry plus fifteen n minus three hundred twenty four equal to zero. अभी इसको फैक्टराइज करो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर को, है ना, ये टू सिक्सटीन और टू, फिर टू एट और वन, ये थ्री और ये ट्वेंटी सेवन, थ्री और फिर नाइन और थ्री थ्री, माइनस करके हमें फिफ्टीन लाना है, है ना। तो ये कितना होगा ट्वेंटी सेवन और ये कितना ट्वेल्व, तो ट्वेंटी सेवन माइनस ट्वेल्व कितना मिलेगा फिफ्टीन, यानी कि एन स्क्वायर प्लस ये फिफ्टीन को हम लोग कैसे लिख सकते हैं twenty seven minus twelve n minus three two four equal to zero. तो n square plus twenty seven n minus twelve n minus three two four equal to zero. यहाँ से एन कॉमन लो तो कितना मिलेगा n plus twenty seven minus यहाँ से ट्वेल्व कॉमन लो तो एन माइनस इंटू प्लस क्या मिलेगा माइनस और ट्वेल्व यहाँ पे कितना मिलेगा ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सेवन है, ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी सेवन करने पे कितना मिलेगा थ्री टू फोर, ठीक है, तो इक्वल टू जीरो। तो n plus twenty seven common ले लो तो कितना मिलेगा एन माइनस ट्वेल्व मिलेगा इधर equal to zero. Either n equal to minus twenty seven और n equal to twelve, N can not be negative, है ना, n can not be negative, therefore he has to, therefore the number of installment is 12, ऐसा लिख देते हैं ना, therefore the number of installments is 12.